अस्सलाम वालेकुम। Quran मजीद पढ़ा करो, ये क़यामत के दिन अपने पढ़ने वालों की शफ़ाअत करेगा। शख्सियत दमदार हो तो दुश्मन भी बनते हैं, वरना कमज़ोर को यहाँ कौन पूछता है। धड़कनें एहसासात से चलती हैं, एहसानात से नहीं चलती। इसलिए जिससे जब तक रिश्ता रखें, एहसास का रखें, ना कि एहसानात का। वो तज़किरा करते हैं मेरे ऐबों का छुप छुप कर, जैसे आवाज़ नीची करने से allah नहीं सुनेगा। शख्सियत दमदार हो तो दुश्मन भी बनते हैं, वरना कमज़ोर को यहाँ कौन पूछता है। जब तुम्हें खुशियाँ मिलने लगें तो तीन चीज़ों को कभी ना भूलना, allah को, उसकी मखलूक को और अपनी औकात को। हर शहर में बस्ती आबाद नहीं मिलती, दीवार तो मिलती है पर बुनियाद नहीं मिलती। माँ तो हर एक औलाद को मिलती है बहुत अच्छी, हर माँ को औलाद अच्छी नहीं मिलती। जब तुम किसी को दोस्त बनाना चाहो तो ये देखो कि उसका दुश्मन कौन है। मुफलिस के बदन को भी है चादर की ज़रूरत। अब खुल के मज़ारों पे ये ऐलान किया जाए। अगर मुझे एक मसला हल करने के लिए एक घंटा दिया जाए तो मैं पचपन मिनट उस मसले का सोचूंगा और पाँच मिनट उस मसले के हल में गुजारूंगा। और फिर एक वक्त ऐसा भी आता है जब आपको लगता है कि आप अकेले हैं, कोई ज़िद नहीं रहती, कोई ख्वाहिश नहीं होती, किसी का साथ नहीं चाहिए होता। फिर हम सब नसीब पर छोड़कर जीने लगते हैं। ज़िंदगी अंदाज़ों और वहमों पर नहीं गुज़रती, बल्कि रब्बुल आलमीन पर यकीन करते हुए गुजारें। यकीनन आपको ज़िंदगी आसान, खुशगवार और मुतमईन लगेगी। allah ताला से कभी शिकवा ना करें, क्योंकि allah ताला इंसान पर उतना ही बोझ डालता है जितना वो बर्दाश्त कर सके। खोने के बाद ही पता चलता है कि कोई शख्स कितना कीमती था, चाहे वो वक्त हो, इंसान हो या कोई रिश्ता जो चाहकर भी वापस नहीं ला सकते। मज़बूत होने में ही मज़ा तब आता है जब सारी दुनिया कमज़ोर करने पर तुली हो। दुआएं नसीब से नहीं बल्कि नसीब दुआओं से बदलता है। तुम इतने यकीन से दुआ मांगो कि मांगने के बाद मुआजिज़ों की कहानी लिखी जाए। कुछ लोगों के इख्तलाफात नज़रियात से नहीं, शख्सियात से होते हैं, और वो जिसके मुखालिफ हों वो अगर कलमा भी पढ़ लें तो कहेंगे इसने दिल से नहीं पढ़ा। इंसान तो हर घर में पैदा होता है, लेकिन इंसानियत कहीं कहीं पैदा होती है।
अगर आप खुद ही अपने आप को गधा बनाते हैं तो आप पर सवार होने के लिए हमेशा कोई ना कोई मौजूद होगा। उस वक्त तक किसी मगरमच्छ की तज़लील ना करें जब तक कि आप दरिया को अबूर ना कर लें। गुस्सा करना दूसरों की गलतियों की सज़ा खुद को देना होता है। काश लोग माहिर एहसासात होते तो माहिर नफ्सियात तक बात ही ना पहुंचती। आप कितने अच्छे काम भी क्यों ना कर लें, इसकी तारीफ़ सिर्फ कब्रिस्तान में होगी। एक औरत आग से गुज़रने के लिए भी तैयार हो जाती है जब सामने वाला उसे इज़्ज़त देने को तैयार हो। दुनिया में ख़ुद पर काबू पाने वाले शेर की तरह घूमते रहो, देखो कि कमज़ोरी के मेंढक तुम्हें लात ना मारें। जिस दिन आपके पैसे ख़त्म हो जाएंगे, आपके रिश्तेदार भी कम होते जाएंगे। मुसलसल नाकामियों से कभी मायूस नहीं होना चाहिए, क्योंकि बाज़ औक़ात गुच्छे की आखिरी चाबी ताला खोल देती है। लफ्ज़ों की ताकत को कम मत समझिए, क्योंकि छोटा सा हाँ और छोटा सा ना पूरी ज़िंदगी बदल देता है। मेरी खामोशी का एहतराम किया करें, मेरे अल्फाज आपसे सह नहीं पाएंगे। अपने ख़िलाफ़ बातें सुनकर हौसला न हारें, क्योंकि शोर खिलाड़ी नहीं तमाशाई करते हैं। ज़िंदगी को इतना ज़्यादा संजीदा लेने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ से ज़िंदा बचकर कोई नहीं गया। हर दर्द की एक मुअय्यना मुद्दत होती है, जिसके गुज़र जाने के बाद ना तो दर्द की शिद्दत पहले जैसी रहती है और ना उसे सहने वाला इंसान पहले जैसा रहता है। तलब ऐसी कि बस गया वो दिलो जाँ में, नसीब ऐसा कि मयस्सर दीदार भी नहीं। अगर कोई आपको अहमियत देना छोड़ देता है तो आप भी शिकायत करना छोड़ दें और ख़ामोशी इख्तियार करें। याद रहे, हर वक्त दस्तयाब रहना और पीछे पड़े रहना आपकी अहमियत को घटाता जाता है और फिर भीख में खैरात मिलती है, मकाम, इज़्ज़त और मोहब्बत नहीं मिलती। ये दुनिया रेत की तरह हाथ से फिसल जाने वाली है। आप ज़रा अपनी जगह से हटते हैं कि जगह किसी और से भर जाती है। यहाँ तक कि सारी दुनिया पराई हो जाती है और हमारी मलकियत महज़ खाक रह जाती है। allah ने किसी भी शख्स को उसके रिश्तेदार या लोगों को खुश करने के लिए तख्लीक नहीं किया। खुदारा वसीला बनिए, खुदा न बनिए। दूसरों की ज़िंदगियों का फ़ैसला अपने हाथों में लेना छोड़ दें। अपनों की ज़िंदगियों और खुशियों का कातिल बनना छोड़ दें, क्योंकि जहाँ भी कैदी बनाने की कोशिश की जाएगी, आज़ादी ज़रूर जन्म लेगी।
allah उन्हें भी आबाद रखे जो हमें बर्बाद करके खुश हैं। शायद कई रातों से ना सोया था मुसव्विर, तस्वीर की आंखों में क़यामत की थकन थी। सब्र का ताल्लुक़ ख़ामोशी से होता है और उसका शोर सिर्फ़ allah जानता है। ज़िंदगी में ऐसी तल्ख़ राहें भी आती हैं जब दर्द गज़ब का होता है और हमदर्द कोई नहीं होता। सबको पता सबका होता है, लेकिन अपना पता किसी को नहीं होता। लंबा धागा और लंबी ज़बान हमेशा उलझ जाती है, इसलिए धागे को लपेट कर और ज़ुबान को समेट कर रखना चाहिए। आप बहुत कीमती हो सकते हैं, लेकिन अगर आप गलत जगह पर हैं तो आपकी अहमियत को कोई नहीं समझा सकता। आपकी शख्सियत को ख़राब कर दिया जाएगा। कभी कभी हम खुद उस इंसान से राब्ते ख़त्म कर देते हैं जिसके हम आदी हो चुके होते हैं, जिसे हम किसी और के साथ तसव्वुर भी नहीं कर सकते। उसे किसी और के लिए ख़ुद छोड़ जाते हैं। पता है क्यों? क्योंकि मोहब्बत जितनी भी शदीद हो, अपनी ज़िल्लत बर्दाश्त नहीं करती। कोई मुसलसल बेकदरी करे तो शायद उसे मोहब्बत तो रहती है, मगर फिर उसकी चाहत नहीं रहती। ज़िंदगी की सख्तियों की वजह से अपने ख्वाबों को मरने ना दें। ज़िंदगी तकलीफ़ देती है, लेकिन ज़िंदगी को ये मौका ना दो कि वो आपको नीचे रखे। सबसे ख़तरनाक आदमी वो है जो ज़्यादा सोचता है, ज़्यादा सुनता है और ज़्यादा मुशाहिदा करता है। मैं कभी नाकाम नहीं हुआ, मुझे बस ये इल्म हो गया कि किसी काम को करने के दस हज़ार तरीके गलत भी हो सकते हैं। हमेशा अपने ख्वाब बड़े रखो। अगर हार भी जाओ तो कुछ ना कुछ हाथ आ जाता है। भेड़िया जब अकेला हो जाता है तब भी गीदड़ों की तादाद कोई मानी नहीं रखती। ज़रा जो समझ आने लगती है किताब हयात, ज़िंदगी अक्सर नया वरक़ पलट देती है। गुनाहगार जब नदामत के आंसू रोता है तो अर्श इस तरह कांपता है जिस तरह माँ बच्चे के रोने से कांपती है। अच्छे के साथ अच्छे रहो, लेकिन बुरे के लिए बुरे मत बनो, क्योंकि तुम पानी से खून साफ़ कर सकते हो, लेकिन खून से खून नहीं। जब मैंने ये इरादा कर लिया कि मुझे बॉडी बिल्डिंग में अपना नाम बनाना है तो लोग मुझ पर हंसते थे, लेकिन मैंने सबको गलत साबित कर दिया। तुम भी तुम भी मेरी तरह अपना नाम बना सकते हो। हमेशा अपने आप पर यकीन रखो। असल ज़िंदगी ये नहीं कि आप ज़िंदगी में कितने खुश हैं, बल्कि असल ज़िंदगी ये है कि।
कि आपसे कितने लोग खुश हैं। अगर इंसान को तकब्बुर के बारे में allah की नाराज़गी और सज़ा का इल्म हो जाए तो बंदा सिर्फ़ फ़कीरों और गरीबों से मिले और मिट्टी पर बैठा करे। Thanks for watching. Please subscribe my channel, like and share this video. Thank you.